Raebareli Samachar Chainal आज की बड़ी खबर। गाजियाबाद के रहने वाले बच्चे की गंगा नदी में डूबने से मौत। गाजियाबाद का रहने वाला बच्चा अपने परिजनों के साथ कोतवाली क्षेत्र के पूरे प्रसाद मजरे खरौली गांव में रिश्तेदारी में आया था। शुक्रवार की सुबह खरौली गंगा घाट पर गंगा नदी में नहाते समय बच्चा डूबा, गोताखोरों ने निकाला शव। ऊंचाहार कोतवाली क्षेत्र के एक गांव में एक शादी समारोह में परिवार के साथ शामिल होने आए गाजियाबाद के रहने वाले बच्चे की गंगा नदी में नहाते समय डूबने से मौत हो गई। गोताखोरों ने कड़ी मशक्कत करके गंगा नदी में डूबे बच्चे का शव बाहर निकालकर पीएम के लिए भेज दिया। घटना के बाद परिवार में कोहराम मच गया। गाजियाबाद शहर के रहने वाले राजू परिवार के साथ दो दिन पहले अपने चचेरे ससुर के लड़की की शादी में शामिल होने के लिए ऊंचाहार कोतवाली क्षेत्र के पूरे प्रसाद मजरे खरौली गांव में आए थे। वैवाहिक कार्यक्रम समाप्त होने के बाद शुक्रवार की सुबह वह परिवार समेत पूरे तीर घाट पर गंगा स्नान करने गए थे। तभी स्नान करते समय उनका 10 वर्षीय बेटा जैविक का नहाते समय पैर फिसल गया। इससे वह गंगा नदी के गहरे पानी में डूबने लगा। परिजनों ने उसे बचाने का प्रयास किया, लेकिन तब तक वह नदी में डूबा गया था। बच्चे के नदी में डूबते ही परिजनों की चीख पुकार सुनकर घाट पर मौजूद गोताखोरों ने गंगा में छलांग लगाकर डूबे बच्चे को खोजकर बाहर निकाल लिया, लेकिन तब तक बच्चे की मौत हो चुकी थी। इससे परिजनों में कोहराम मच गया। सूचना पर पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। कोतवाल शिवशंकर सिंह ने बताया कि गंगा में स्नान करते समय बच्चे की मौत हुई है। शव का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है। गाजियाबाद के रहने वाले बच्चे की गंगा नदी में डूबने से मौत। क्रासर गाजियाबाद का रहने वाला बच्चा अपने परिजनों के साथ कोतवाली क्षेत्र के पूरे प्रसाद मजरे खरौली गांव में रिश्तेदारी में आया था। क्रासर शुक्रवार की सुबह खरौली गंगा घाट पर गंगा नदी में नहाते समय बच्चा डूबा, गोताखोरों ने निकाला शव। ऊंचाहार कोतवाली क्षेत्र के एक गांव में एक शादी समारोह में परिवार के साथ शामिल होने आए गाजियाबाद के रहने वाले बच्चे की गंगा नदी में नहाते समय डूबने से मौत।